सभी दोस्तों को एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों लेकर आया हूँ सूरन की बहुत ही ज़बरदस्त सब्जी। suran ki sabji तो आपने कई बार बनाई होगी, जैसे कि रस वाली, ग्रेवी वाली और मसालेदार बनाई होगी और खाई होगी। एक बार मेरे तरीके से नए अंदाज में बनाकर देखिए। अगर आप इसको एक बार बनाकर खा लेंगे ना तो सच मानिए दोस्तों उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे और मेरे इस तरीके को देखकर आप बार बार बनाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया हूँ 250 ग्राम सूरन और सूरन के दोस्तों मैं छिलका यहाँ पर उतार लूँगा और उसके बाद दोस्तों इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़े कर लूँगा। इसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर ले लिया हूँ कढ़ाई और कढ़ाई में मैं यहाँ पर ऐड करूँगा रिफाइंड ऑयल। तो मैं यहाँ पर तीन चम्मच ऐड किया हूँ रिफाइंड ऑयल और इसी ऑयल से हम इसकी सब्जी भी बनाएंगे। तो ऑयल यहाँ पर गर्म हो गया है, तो सबसे पहले हम यहाँ पर सूरन को फ्राई करेंगे। तो इसे दोस्तों हमें अलट पलट करते हुए लगभग लो फ्लेम में पाँच मिनट तक इसको करते रहना है और ये बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाएगा। जब ये फ्राई हो जाएगा तो हमें इसे बाहर निकाल लेना है। तो हम इस तरीके से छन्नी से निकाल लेंगे ताकि जो ऑयल है वो कढ़ाई में गिर जाए और हम सूरन को अच्छे से निकाल लेंगे। इसके बाद दोस्तों इसी ऑयल में हम बनाएंगे इस बहुत ही यूनिक तरीके से सब्जी। तो लगभग यहाँ पर एक बड़ा चम्मच ऑयल बचा हुआ है और इसके बाद आधा चम्मच जीरा ऐड कर देंगे, दो तेज पत्ता ऐड कर देंगे दोस्तों। इसके बाद मैं यहाँ पर आधा चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट ऐड करूँगा। इसके बाद दोस्तों चम्मच से मिक्स कर देंगे। लहसुन का जो हम अदरक पेस्ट ऐड किए हैं उसको थोड़ा सा मिक्स कर देंगे। इसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर ले लिया हूँ दो प्याज बारीक चॉप करके और इसी के साथ दोस्तों मैंने यहाँ पर ले लिया हूँ छोटी छोटी यहाँ पर एकदम पोटली लहसुन की। तो ये दोस्तों इस तरीके से मैं बनाने वाला हूँ जो कि बहुत ही अलग स्वाद आने वाला है। तो ऐड करने के बाद मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगा और प्याज को थोड़ा सा ब्राउन होने दूँगा। जब प्याज ब्राउन हो जाए तब हम यहाँ पर सूखे मसाले ऐड करेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर ऐड करूँगा आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसी के साथ मैं यहाँ पर ऐड करूँगा गरम मसाला और इसी के साथ दोस्तों मैं यहाँ पर ऐड करूँगा सब्जी मसाला।
और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे दोस्तों। मिक्स करते रहना है ताकि जो मसाले हैं वो अच्छे से पक जाएं। जब मसाले अच्छे से पक जाएंगे इसके बाद दोस्तों हम ऐड करेंगे दो टमाटर का पेस्ट। तो इसको मैं पहले से बनाकर रखा था। ऐड करने के बाद अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद दोस्तों अब बारी है इसे ढक करके पकाने की। तो लो फ्लेम मैंने कर दिया हूँ और इसे पाँच मिनट तक मैं ढक करके पकाया हूँ। तो मसाले यहाँ पर अच्छी तरह से पक गए हैं और जो हम प्याज की जो पोटली ऐड किए हैं वो भी अच्छे से पक गया है। इसके बाद दोस्तों फ्राई की हुई सूरन ऐड करेंगे और आधी कटोरी मैं यहाँ पर मटर ऐड कर रहा हूँ, हरी मटर। तो ये फ्रोज़न मटर है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया दोस्तों लगेगी सूरन में मटर ऐड करने से। तो इसको हम अच्छी तरह से दोस्तों मिक्स कर लेंगे और सूरन और मसाले को हम दोस्तों दो से तीन मिनट तक मैं इसको भूंजा हूँ। अब भूंजने के बाद दोस्तों एक गिलास पानी ऐड कर देंगे और एक चम्मच भर के नमक ऐड कर देंगे। नमक के बाद दोस्तों मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद दोस्तों मैं यहाँ पर हरा धनिया बारीक चॉप करके ऐड कर दूँगा। और अब हमें इसको मिक्स नहीं करना है, डायरेक्ट इसको ढक देना है दोस्तों। इसको लो फ्लेम में मैं यहाँ पर 10 मिनट के लिए ढक दिया हूँ दोस्तों। और अब मैं आपको दिखाता हूँ 10 मिनट के बाद। 10 मिनट के बाद दोस्तों ये ठंडा होने के बाद कुछ इस तरीके से दोस्तों सब्जी का कलर आ गया है। जैसे कि आप देख पा रहे हो कितना बढ़िया दोस्तों ये ये सब्जी बनी हुई है। अगर आप इस तरीके से सब्जी एक बार बनाकर खा लेंगे ना तो सच मानिए दोस्तों उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे दोस्तों। ये इतना बढ़िया नए तरीके से मैं बताया हूँ और जो स्वाद है ना बहुत ही हटके है दोस्तों। तो ज़रूर आप इसको एक बार ट्राई कीजिएगा मेरे तरीके से। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।